नमस्ते दोस्तों। दोस्तों आज के वीडियो में जो विभिन्न प्रकार के चर्म रोग होते हैं, विशेषकर leucoderma, vitiligo जिसे हम सफ़ेद दाग कहते हैं, उसका क्या आयुर्वेदिक उपचार है उस पर गहन चर्चा करूंगा। और इसमें आप इस आयुर्वेदिक औषधि बाकुची चूर्ण का कैसे प्रयोग कर सकते हैं इसके बारे में भी आपको बताऊंगा। और जो कई महानुभाव रहे हैं उन्होंने भी इस प्रकार के चर्म रोगों को कैसे ठीक किया है उसके बारे में भी आपको गहन रूप से बताऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये रहा हमारा दिव्य बाकुची चूर्ण। स्किन से जुड़ी जो विभिन्न प्रकार की समस्याएं होती है, गंभीर समस्याएं, vitiligo है, leucoderma, कुष्ठ रोग है, एक्जिमा, सोरियासिस, इन सभी को ठीक करने में इस औषधि की अत्यंत महिमा है। और जो सामान्य दाद का जो खुजली है वो तो ये ठीक करता ही है, लेकिन इसके बारे में आपको डिटेल में बताऊंगा। पहले जो इन्फॉर्मेशन पैकेजिंग पर दी गई है उस पर चर्चा कर लेते हैं। 50 ग्राम की पैकेजिंग में आता है, दो वर्ष की इसकी लाइफ है, आप देख सकते हैं फरवरी 20 से जनवरी 22, और मात्र तेईस रुपये इसका मूल्य है। तो काफ़ी सस्ती औषधि है। डोजेज एक से तीन ग्राम लिखा है, लेकिन मैं आपको बता दूं इस औषधि के बारे में कुछ बातें। दोस्तों ये गिलोय तुलसी की तरह सामान्य औषधि नहीं है कि जिसका भी मन हुआ ले लिया, किसी मात्रा में ले लिया। आपको अत्यंत सावधानी बरतने की आवश्यकता है। आप किसी आयुर्वेदिक का चिकित्सक को दिखाकर ही आपकी जो भी प्रकृति है, रचना है, उसके आधार पर ही इसका जो डोजेज है, मात्रा, वो भी निर्धारित होगी और आपको कैसे लेना है वो भी निर्धारित होगा, क्योंकि ज़्यादा लेने की स्थिति में भी वमन आदि हो सकता है। तो इसका आप बिल्कुल ध्यान रखें, इस पर आप सावधानी बरतें। देख लीजिए ये दिखने में कैसा है ये चूर्ण। अब आइए सीधे चलते हैं मेन मुद्दे पे कि इसको कैसे लेना है और कैसे आप इसका जो है किन किन रोगों में इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो या तो आप इसको डायरेक्ट ले लो जैसे है ये पानी से, और मैंने देखा कि 100 ग्राम जो इस चूर्ण को 400 ग्राम काले तिल में भी आप इसको मिलाकर आप एक शीशे में डब्बे में आप रख लो और एक चम्मच प्रातःकाल आप ले सकते हो। स्वामी रामदेव जी ने कई प्रकार जो न जाने कितने ही लोगों को जिनको leucoderma आदि था उनको ठीक किया। उन्होंने बताया कि जो नीम पत्र होता है उसको गोमूत्र और गोबर के रस में मिलाकर मिट्टी में सब मिला के लगा देने से जहाँ पर ये समस्या है उन्होंने कई लोगों को ठीक किया है। ये भी leucoderma के लिए एक अच्छा उपाय है। वरना आप 100 ग्राम बाकुची चूर्ण को 20 ग्राम कायाकल्प वटी और 20 ग्राम गिलोय वटी इसके साथ मिलाकर भी 2 ग्राम दिन में दो बार ले सकते हैं। कायाकल्प क्वाथ का भी आप सेवन कर सकते हैं, इससे भी leucoderma आदि निश्चित ही ठीक होता है, क्योंकि देखिए एलोपैथी में तो इसका कोई उपाय है नहीं। तो ये भी आप कॉम्बिनेशन अप्लाई कर सकते हैं। और एक श्वित्रघन लेप करके आता है पतंजलि का, वो लेप होता है, उसका भी लगाने का रहता है। उसमें भी बाकुची और मंजिष्ठ यही औषधियाँ रहती हैं, उसका भी आप प्रयोग कर सकते हैं leucoderma में, तो भी आपको निश्चित लाभ मिलेगा। तो आप देख सकते हैं कई प्रकार के आप वेरिएशंस अप्लाई कर सकते हो इसको लेके, और सभी के अपने अपने फ़ायदे हैं। किसी पर कुछ चल जाता है, कुछ जल्दी फ़ायदा होता है। और एक चीज़ का आप ध्यान रखें कि कुष्ठ रोग है तो आप प्राणायाम निश्चित करें, कपालभाति है, अनुलोम विलोम है, इससे नाड़ी शोधन होगा और इस प्रकार के रोग यदि अनुवांशिक भी हैं तो आपको निश्चित इनसे मुक्ति मिलेगी। तो यही था दोस्तों, ये जो पूरा बाकुची चूर्ण है इसका रिव्यू, इसको आप कैसे कैसे ले सकते हैं। लेकिन फिर से मैं रिपीट कर दूं, किसी आयुर्वेदिक चिकित्सक के परामर्श के आधार पर ही आप इसका डोजेज आदि और लेने की विधि निर्धारित करें। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। ओम नमस्ते।